एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में। आज हम पर बात करेंगे जो ECS CZECHIA का T10 का आज के दिन का यहाँ पर पहला मैच होगा जो खेला जाएगा बर्नो और पराग सीसी के बीच में। तो इस मैच की मैं आपको फुल एनालिसिस करके दूंगा। इन दोनों टीमों के बीच में कल भी एक मैच हुआ था, तो उस मैच में कौन से प्लेयर ने कैसा परफॉर्मेंस किया था वो भी आपको दिखाऊंगा। बस आपको करना क्या है, वीडियो जो है आपको लास्ट तक वॉच करना है। ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प पहुँचाएगा। सबसे पहले भाइयों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए और अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को जो नहीं किया है तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि वहीं पर आपको फाइनल टीम, न्यू प्लेयर्स के स्टैट्स और ऑफिशियल बैटिंग ऑर्डर मिलेगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में भी सबसे पहले कमेंट में आपको टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप इजीली टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। मुकाबला स्टार्ट होगा बारह बजकर पैंतालीस मिनट पर, सेम ग्राउंड पर मैच है, आर्टिफिशियल विकेट है, नब्बे से एक सौ बीस स्कोर बनता है। पांच मैचेस हो चुके हैं, तीन जीते बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने, दो में चेज हुआ है। इसका क्या मतलब है कि टॉस का कोई ज़्यादा खास इंपॉर्टेंस है नहीं। इन दोनों टीमों के बीच में एक मुकाबला हुआ था जो कि PCC की टीम ने दस विकेट से जीता था और सिर्फ पाँच या छः ओवर में इन्होंने इस टारगेट चेस कर लिया था। उस मैच में बर्नो की तरफ से रियाज अफरीदी उनचास किया था, आशीष मट्टा उन्नीस, नवीद अहमद सात, सरियार खान छः और सत्यजीत सेन गुप्ता यहाँ पर चार रन किया था। जबकि PCC की तरफ से एन लला ने सत्तावन not out एक विकेट, एक खटीवाल ने उनतीस not out किया था, ऋतिक तोमर तीन विकेट और पद्मा राजू एक विकेट उस मैच में ले गया था। तो ये बात आप ध्यान में रख के चलेगा कि PCC की टीम ने डोमिनेट किया था लास्ट मैच में। अब बर्नो की टीम जो है भाई, इनकी बॉलिंग बहुत वीक है। अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करती है ना तो ये मैच अपने लिए बहुत अच्छा बन जाएगा। तीनों के तीनों मुकाबले इनकी टीम हारी है। ओपन करेंगे सत्यजीत सेन गुप्ता और यग वॉरियर से इन्होंने लास्ट मैच में ओपन कराया था। एक्सपेरिमेंट तो आपको पता है लपक के चल रहे हैं इस सीरीज में, तो इन्वेस्टमेंट थोड़ा कम ही करना है। सत्यजीत सेन गुप्ता देखो तीन मैचेस में तीन ओवर डाल के दो विकेट है, बल्ले से चार आठ जीरो है। देखो बल्ले से तो बिल्कुल फॉर्म नहीं है इसका, लेकिन ये ना बॉलिंग से कॉन्ट्रीब्यूशन दे सकता है, तो एक अच्छा प्लेयर है ये, क्योंकि पचपन T10 में पाँच सौ छियासी तैंतालीस विकेट है। यग वॉरियर नो बैटिंग छः चौदह है, उतना खास कोई प्लेयर है नहीं। रियाज अफरीदी इनका एक अच्छा बैटर है, बैटिंग बहुत अच्छी कर रहा है और बॉलिंग भी करवा रहा है। उनचास जीरो विकेट, उनतीस जीरो विकेट, फिर जीरो एक विकेट है। ये अच्छा प्लेयर मेरे को इनकी टीम से लगा। अली कासिफ पहले दो मैच बिल्कुल फ्लॉप, तीन जीरो, लास्ट मैच में बयालीस रन जीरो विकेट है, एक ओवर डाल के। अगर टीम पहले बैटिंग करती है तो आप इसको ट्राई कर सकते हो। सरियार खान पहले में छः, फिर चार, फिर लास्ट मैच में क्या हुआ, टीम ने इसको बॉलिंग दे दी और जो सत्यजीत सेन गुप्ता जो इनका सबसे मेन बॉलर है उसको इन्होंने बॉलिंग ही नहीं दी। यही तो मतलब थोड़ी चीज़ें गंदी हो रही हैं इस सीरीज में, इसलिए मैं आपसे बोल रहा हूँ कम इन्वेस्टमेंट करना है आपको। राहत अली हर मैच में पहला ओवर डाल रहा है और मार खा रहा है और फिर दूसरा ओवर डालने आ ही नहीं रहा। बल्ले से सोलह दो है, अभी छोड़ के चलेंगे। नवीद अहमद तीन मैच में दो विकेट है।
आशीष मट्टा उन्नीस पाँच ग्यारह नोट आउट है। लास्ट एक मैच में ओपन किया था, उसके बाद में टीम ने इसको नीचे ही खिलाया है। वरुण मेहता जीरो जीरो पंद्रह है। नीरज मिश्रा तीन मैच में पांच ओवर डाले, विकेट लेस है। अगर टीम पहले इनकी बॉलिंग करती है तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। संदीप तिवारी भी टीम पहले बॉलिंग करती है तो ही काम आएगा, क्योंकि ये डेथ में बॉलिंग करवाता है। तीन मैच में दो विकेट है। तो अभी के लिए मैं ना इनके सिर्फ तीन प्लेयर रखूंगा, क्योंकि मैं सामने वाली टीम को पूरी तरह से मैं जितवाऊंगा और क्योंकि वही टीम मेरे हिसाब से मैच जीतेगी। तो मैं सत्यजीत सेन गुप्ता, रियाज अफरीदी और अली कासिफ को अभी के लिए रख रहा हूँ। अली कासिफ की जगह आप नवीद अहमद के साथ जा सकते हो, बस ये चेंज कर सकते हो। बाकी बेंच पर बहुत सारे प्लेयर्स हैं, इनमें से कोई खेलता है स्टेट्स मिल ही जाएंगे। स्टार्टिंग ओवर डालते हैं राहत अली, रियाज अफरीदी, डेथ में आते हैं संदीप तिवारी और एन मिश्रा। सामने जो टीम है PCC की टीम बहुत स्ट्रॉन्ग, तीनों मुकाबले जीती है, एक्सपेरिमेंट लेकिन लगातार इन्होंने किए हैं। अब लास्ट मैच में इन्होंने क्या किया, साबुन डाबिजी और नईम लला से ओपन करवा दिया। उससे पहले जो आदित्य खटीवाला है ना, ये ओपन कर रहे थे, ध्यान रखना। साबुन डाबिजी देखो भाई पहले दो मैच में तो ओपन का मौका मिला नहीं, तो वहाँ पर नो बैटिंग और फिर यहाँ पर एक ओवर डाला विकेटलेस। लास्ट मैच में ग्यारह रन किए, एक ओवर डाला विकेटलेस। तो अब तक तो परफॉर्मेंस बहुत गंदा है, लेकिन ये एक इंटरनेशनल प्लेयर है और अगर ओपनिंग में मेंशन रहता है ना तो भाई आप इसको टीम में बिल्कुल रख के चलना। नईम लला है, बहुत अच्छा प्लेयर, सत्तावन एक विकेट, बहत्तर एक विकेट, लास्ट मैच में तीन रन किए, बॉलिंग भी नहीं मिली। यही थोड़ी सी इनकी टीम में दिक्कत है कि ये ना एक्सपेरिमेंट बहुत ज़्यादा कर रहे हैं। ऋतिक तोमर तीनों मैचों में दो दो ओवर डाले, तीन विकेट, एक विकेट, चौंसठ रन, जीरो विकेट है। और सुदेश विक्रमा सेकरे पहला मैच खेला नहीं, दूसरे में देखो ना तो यहाँ पर बैटिंग मिली ना बॉलिंग मिली। अगले ही मैच में इक्यावन नोट आउट बैटिंग से भी किया, साथ के साथ बॉलिंग भी मिली दो ओवर की, जिसमें दो विकेट थे। तो इस प्रकार की चीज़ें चल रही हैं। आदित्य खटीवाल ये कहीं पर भी खेले इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि विकेट कीपिंग सेक्शन में दिया हुआ है और वहाँ से एक अच्छा पिक है। उनतीस सौ सत्ताईस है, लास्ट मैच में नो बैटिंग था। तो जो थॉमस खास रिकॉर्ड नहीं। शोभन नायक दो मैच खेला है, दोनों में बैटिंग बॉलिंग कुछ भी नहीं मिली, हालांकि टी ट्वेंटी में छः मैच में दो विकेट है। Fayaz Noori left arm orthodox bowler है, दो मैच में तीन ओवर डाल के दो विकेट है। मीत ठाकर लास्ट मैच खेला, बैटिंग बॉलिंग नहीं थी। नवीन पद्माराजू तीन मैच में चार विकेट है। और डेविडसन रमानी ये इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि तीन मैच में भले ही एक विकेट हो लेकिन बॉलिंग इसने करवाई है, और अगर इसकी टीम पहले बैटिंग करेगी ना तो बड़ा स्कोर लेगी लगाएगी सामने और फिर ये विकेट लेगा। अभी के लिए मैं डाविजी, नईम लला, ऋतिक तोमर, सुदेश, आदित्य, नीचे से फयाज नूरी, नवीन पद्माराजू और डेविडसन रमानी को रख रहा हूँ। बाकी बेंच पर बहुत सारे प्लेयर्स हैं, इनमें से कोई भी खेले स्टेट्स मिल जाएंगे। स्टार्टिंग ओवर डालेंगे डेविडसन रमानी, ऋतिक तोमर, डेथ में आएंगे डाविजी, विक्रम सेखरा, पद्माराजू। एनालिसिस वाला जो पार्ट था इस मैच का हो चुका है कंप्लीट। चलेंगे डेमो टीम की तरफ, लेकिन उससे पहले अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। चलते हैं यहाँ पर डेमो टीम की तरफ। नेक्स्ट स्लाइड में मैं आपको डेमो टीम दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले टेलीग्राम चैनल से जुड़ना जरूरी है। अगर आप डिस्क्रिप्शन से टेलीग्राम चैनल पे जुड़ना चाहते हो, वीडियो के टाइटल में जाना, मोर पर क्लिक करना, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पहुंच जाओगे, वहां पर आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, या फिर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट्स पर जैसे ही क्लिक करोगे तो जो आपको सबसे पहला कमेंट मिलेगा उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। अभी यहाँ पर अपन देख लेते हैं डेमो टीम।
डेमो टीम में मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से रखा है एक हटीवाला को रखा है, बैटिंग सेक्शन से ऋतिक तोमर, नईम लला, अली कासिफ को रखा है, ऑलराउंडर सेक्शन से डावीजी, विक्रम सेकरा, रियाज अफरीदी, फयाज नूरी को रखा है, बॉलिंग सेक्शन से पद्मा राजू, सहीन गुप्ता और डेविडसन रमानी को रखा है। Captain Naeem Lala, vice captain Hrithik Tomar. लेकिन ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पे ही मिलेगी, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में टॉप पर पिन किया हुआ आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।